Hello everyone, welcome to the channel. तो आज का जो सेशन है इसमें हम डिस्कस करने जा रहे हैं Discovering the Harappan Civilisation। तो अब आपके मन में ये डाउट आएगा या क्वेश्चन आएगा जनरली कि अभी तक जो हम पढ़ रहे थे वो भी तो हड़प्पन सिविलाइजेशन की डिस्कवरी से ही रिलेटेड पढ़ रहे थे, तो इस वीडियो में क्या अलग होने वाला है, इस पर्टिकुलर टॉपिक में क्या अलग होने वाला है। तो ये जो पर्टिकुलर टॉपिक आप पढ़ने जा रहे हो ये बाकी के टॉपिक से कैसे अलग है? अभी तक आपने जो कहानी पढ़ी, जो स्टोरीज पढ़ी, जो जितनी भी फाइंडिंग्स मिली उनके बेसिस पर थी, यानी जो कुछ भी पढ़ा आर्कियोलॉजिस्ट का आउटलुक था वो, यानी खुदाई एक्सकवेशन के दौरान उस साइट में जो मिला उसके बेसिस पर एक ओपिनियन फॉर्म किया गया। लेकिन अब बात यह होगी कि हड़प्पा को डिस्कवर करने में क्या चैलेंजेस आए, क्या प्रॉब्लम्स आई, Discovering the Harappan Civilisation, कैसे ये सिविलाइजेशन, कैसे ये सभ्यता डिस्कवर हुई। तो पूरा डिटेल इस पर्टिकुलर टॉपिक में ही है, तो बिना बैकग्राउंड के ज़्यादा हम लाइन टू लाइन डिस्कशन शुरू करते हैं, जिससे हमें समझ में आ जाएगा कि क्या कहना चाह रहा है ये। सो फार अभी तक we have examined facets of the Harappan civilization, यानी अभी तक हमने क्या पढ़ा, अभी तक हमने देखा कि जो कुछ भी आर्कियोलॉजिस्ट्स फाइंडिंग्स मिल रही थी, उनको एविडेंसेस मिल रहे थे, तो जितने भी प्रमाण, एविडेंसेस, प्रूफ मिलते चले जा रहे थे, आर्टिफैक्ट्स मिलते चले जा रहे थे, मटेरियल रिमेन्स मिलते चले जा रहे थे। मटेरियल रिमेन्स का मतलब क्या है, जो चीजें आप अपनी आंखों से देख सकते हैं। फॉर एग्जांपल पॉटरी मिल रही, बर्तन मिल रहे हैं, फॉर एग्जांपल ज्वेलरी मिल रही है, फॉर एग्जांपल सील मिल रहा है। तो जितने भी मटेरियल रिमेन्स अभी तक हमें मिल रहे हैं, साइट ही मिल गई पूरी की पूरी, जैसे कि ग्रेट बाथ मिल गया, रिजर्वायर मिल गया हमें, ठीक है, तो ग्रेनरीज मिल गई हमें। तो ये जितने भी मटेरियल रिमेन्स मिले, इनके एविडेंसेस के बेसिस पर अभी तक क्या हुआ, हड़प्पन सिविलाइजेशन को आर्कियोलॉजिस्ट ने एग्जामिन किया था, और एग्जामिन करने के बाद इन्होंने क्या किया, उनको एक पीसिंग टुगेदर, मतलब सारे पार्ट्स को, सारे एविडेंसेस को एक साथ रखा होगा और उससे एक कहानी बनाने की कोशिश की, एक फैसिनेटिंग हिस्ट्री बनाने की कोशिश की। Definitely that story was based on the findings, that was not a fabricated story, that was not a fake story और द वेग स्टोरी। ये स्टोरी जो थी ये on the basis of material remain थी। जितनी भी कहानियां अभी आपने सुनी कि ये ऐसा करते रहे होंगे, जैसे एंशिएंट अथॉरिटी के बारे में पढ़ा, टाउन प्लानिंग के बारे में पढ़ा, तो जितना भी आपने पढ़ा that was based on the findings, that was based on the material remains. हमें बर्तन मेटल के मिले, क्ले मिट्टी के मिले, तो बहुत आसानी से हम बता सकते हैं कि इस तरीके के क्ले के बर्तनों का इस्तेमाल करते थे वो लोग। हमें सेम टाइम टाइप की जो क्ले है वो ओमान में भी मिली, तो सेम, बड़ा सिंपल सा एक वो है कि सेम सेम चीज़ें मिल रही हैं, इसका मतलब है यहाँ इंडस वैली सिविलाइजेशन को जो लोग थे इनका ट्रेड रिलेशन रहा होगा ओमान के लोगों से, मेसोपोटामिया के लोगों से। तो ये कोई फैब्रिकेटेड स्टोरी नहीं है, ये लिंक है एक तरीके की जो इन्होंने बनाने की कोशिश की। लेकिन हालांकि there is another story as well, कहानी का एक और हिस्सा है जो अब हम डिस्कस करेंगे, एक और पहलू है। Alright, there is Another part of the story, how archaeologist discovered this civilization. मतलब कहने का, आपको इस पर्टिकुलर चैप्टर की शुरुआत में बिगनिंग वाला जो टॉपिक था, तब मैंने कहानी सुनाई थी कि हड़प्पन सिविलाइजेशन को कैसे डिस्कवर किया गया। वो बहुत शॉर्ट में स्टोरी थी। अब इस वीडियो में डिटेल में चीज़ें डिस्कस होने वाली हैं। तो हड़प्पन सिविलाइजेशन जो कि इतनी बड़ी सिविलाइजेशन है, इतनी बड़ी सभ्यता है, अनफॉर्चुनेटली थोड़ी सी अंडररेटेड रह गई। अंडररेटेड क्यों रह गई वो भी हम देखेंगे इसी पर्टिकुलर टॉपिक में। तो हजारों साल पहले when Harappan cities fell into the ruin, यानी जब हड़प्पन सिटीज कंप्लीटली डिस्ट्रॉय हो गई होंगी, जब वो खंडहरों में तब्दील हो गई होंगी, people gradually forgot all about them. तो धीरे धीरे हुआ होगा कि लोग उनके बारे में भूलते चले गए होंगे। ऐसा होता है। आज से 200 साल पहले आपके ही पूर्वज एग्जिस्ट तो करते रहे होंगे, आपके एंसेस्टर्स एग्जिस्ट तो करते रहे होंगे, अस्तित्व रहा होगा उनका, लेकिन आज क्या आप जानते हैं उनके बारे में? नहीं। आपसे अगर चार जनरेशन पीछे के लोगों के नाम पूछे जाएं तो आपको बिल्कुल नहीं पता होगा, लेकिन चार जनरेशन पहले लोग एग्जिस्ट किए होंगे, आपके great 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 grandfathers exist कर रहे होंगे तभी आप एग्जिस्ट कर रहे होंगे। यानी ग्रेट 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 ग्रैंडफादर्स अगर एग्जिस्ट करते हैं तभी फिर ग्रेट ग्रैंडफादर्स एग्जिस्ट करते हैं, तभी फिर ग्रैंडफादर एग्जिस्ट करते हैं, तभी फिर फादर एग्जिस्ट करते हैं और फिर आप एग्जिस्ट करते हैं। तो ये कुछ ऐसा ही है कि मान लो, है ना, आज के डेट में आप जहां पर बैठे हुए हो, भगवान ना करे जिस जगह पे आप बैठे हो वहीं पर भूकंप आ जाए, अर्थक्वेक आ जाए, कुछ भी ऐसे सुनामी, है ना, बाढ़ वाढ़ कुछ भी आ जाए। अब क्या होगा कि वो पूरी तरीके से वो एरिया जो है वो, अगर अर्थक्वेक है तो आप नीचे चले गए, या आपके ऊपर बहुत सारा मलबा, बहुत सारा जो दो तीन बिल्डिंग का मान लो आपका घर है वो सब दब गया। अब पूरा जो है वो रेस्क्यू का काम हुआ, लेकिन आपको नहीं बचाया जा सका। मतलब आप ये मत कहना कि कैसे स्टोरी सुना रहे हैं, बट एक रिलेट करने के लिए है, ठीक है। तो अब क्या हुआ, मान लो ये आप हैं और ये यहाँ पे दब गए, ठीक है। अब इस तरीके से बहुत सारी और लेयर्स बन गई हैं। तो क्या हुआ, जितने लोगों को बचाया जा सका, जितना कुछ बच सका बच सका, उसके बाद फिर यहाँ पे चीज़ें छोड़ दी गई कि चलो हो गया, बाद में धीरे धीरे सफाई होती रही, है ना। तो जो बच गया वो तो ठीक है, लेकिन उसके बाद जो रह गया उसके बारे में लोग भूल गए। 2024 में यहाँ पर मान लो अर्थक्वेक आ गया। अब <clears throat> 100 साल बाद अगर हम कहें 2124 पे, ठीक है, यहाँ पे लोगों को पता भी नहीं होगा कि अर्थक्वेक आया होगा। एक जस्ट इन्फॉर्मेशन के तौर पर होगा कि हाँ 100 साल पहले यहाँ पे अर्थक्वेक आया था। उस दौरान अब मान लो कभी ऐसा हो कि यहाँ पर कोई नई बिल्डिंग बन रही हो या कुछ नया जो है वो काम शुरू हो रहा हो, उस नए काम के दौरान यहाँ एक्सकेवेशन हो और आपकी बॉडी मिल जाए, तब उनको समझ में आएगा कि ये बॉडी तो 100 साल पहले या 500 साल पहले, मतलब जब भी उसका एक्सकवेशन हो रहा होगा, जब भी वहाँ पर कोई चीज़ हो रही होगी कंस्ट्रक्शन की एक्टिविटी, तो निकल के आ जाएगा, अनकवर आ जाएगा। तो वैसे ही हड़प्पा जो है धीरे धीरे जब खंडहरों में तब्दील हो गया, धीरे धीरे जब लेट हड़प्पन कल्चर डिस्ट्रॉय हो रहा था, जैसा कि हमने एंड ऑफ सिविलाइजेशन वाले टॉपिक पे पढ़ा है डिटेल में कि कैसे धीरे धीरे लेटर हड़प्पन्स जो है वो अपनी उस लिगेसी को, अपने उस उस ट्रेडिशन को खोते चले जा रहे थे, है ना, एक तरीके से लूज करते चले जा रहे थे। तो लोग भूलते चले गए इन चीज़ों के बारे में। When man and women began living in the area millennia later, और कई हजार सालों बाद, कई सौ सालों बाद जब यहाँ पर वापस से सेटलमेंट हुआ होगा और जो अगले जनरेशन के लोग रहे होंगे, मैन एंड वुमेन रहे होंगे, स्त्री पुरुष रहे होंगे, लोग रहे होंगे, उन्होंने यहाँ पर जब रहना शुरू किया होगा तो उन्हें पता भी नहीं होगा, they did not know what to make of the strange artefacts. उन्हें पता भी नहीं होगा कि जब वो घर बनाने के दौरान यहाँ पर खुदाई करते हैं और उन्हें कुछ स्ट्रेंज चीज़ें मिल जाती हैं, जैसे उन्हें कुछ मेटल के बर्तन मिल जाते हैं, जैसे उन्हें कुछ ज्वेलरी मिल जाती है, ऑलराइट, जैसे उन्हें कुछ मूर्तियाँ मिल जाती हैं, <clears throat> जैसे उन्हें कुछ ईंटें मिल जाती हैं। इनमें से ज़्यादातर चीज़ों का तो इन्होंने खुद इस्तेमाल कर लिया होगा। ऑलराइट, चलो, तो स्ट्रेंज आर्टिफैक्ट्स जो कुछ मिलते भी थे इन्हें ओकेशनली, समय समय पर जब वो सरफेस पे आ जाती थी, ठीक है, या फिर कई बार ऐसे सिचुएशन होती थी कि बाढ़ वगैरह या सॉइल इरोजन के दौरान वहाँ पर कुछ ऐसी चीज़ें निकलती थी, है ना, एक्सपोज होती थी, तो या फिर डिगिंग के दौरान या खेतों को प्लो करने के दौरान इस तरीके के कुछ ट्रेजर निकल आते थे, है ना, <clears throat> खजाने जैसे कुछ मिल जाते थे, जैसे होर्ड्स वगैरह आपने पढ़ा हुआ है कि होर्ड्स करके रखते थे गोल्ड कॉइन वगैरह को ये लोग, हड़प्पा के लोग। तो इस तरीके से जब यदा कदा कभी कभार ऐसा सिचुएशन होता होगा, इस तरह का कुछ मिल जाता रहा होगा, तो वो एक, एक, एक तरीके से बड़ा एक्साइटमेंट क्रिएट करता रहा होगा। उन्हें पता भी नहीं होगा कि ये जो कुछ मिला है हमें ये किनको बिलोंग करता है। तो इस तरीके से हजारों सालों के दौरान जब हड़प्पा डिक्लाइन में आया तो लोग भूल गए उसके बारे में। ऑलराइट, और फिर अंग्रेज आ गए भारत में, यहाँ पर लोग रह रहे हैं और हड़प्पा की उस लिगेसी को भूल गए। समय की रेत ने हड़प्पा के उस अर्बनाइज्ड सेटलमेंट को कहीं दबा दिया, लोग उसके बारे में पूरी तरीके से इग्नोरेंट हो गए। लेकिन फिर क्या हुआ, धीरे से जब ब्रिटिशर्स इंडिया में आए और ब्रिटिशर्स ने क्या किया कि आगे जाकर Archaeologikalsurveyofindia की स्थापना की, तो भारत का जो इतिहास है, इंडिया का जो कल्चर है, इसको एक्सप्लोर करने के पॉइंट ऑफ व्यू से, इसमें और रिसर्च करने के पॉइंट ऑफ व्यू से, इसको कंजर्व करने के पॉइंट ऑफ व्यू से Archaeologicalsurveyofindia की स्थापना की गई। कब? 1861 में।
1861 was the year when Archaeological Survey of India was founded. और इसको फाउंड किसने किया था? अलेक्जेंडर कनिंघम नाम का एक इंसान था जिसने फाउंड किया था, अलेक्जेंडर कनिंघम। और यही फिर आगे जाके आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया का पहला डायरेक्टर जनरल भी बना, पहला महानिदेशक, the first director general of the Archaeological Survey of India. It still exists. Archaeological Survey of India आज भी एग्जिस्ट करता है। अगर आप म्यूजियम जाते हैं और अगर आप कोई भी पुरानी हिस्टोरिकल इंपॉर्टेंस की जो बिल्डिंग है उसको घूमने के लिए जाएंगे, आप घूमने जाइए और आप देखेंगे कि उस जगह पर एएसआई का टिकट मिल रहा होगा आपको, टिकट पे एएसआई का नाम होगा, जगह-जगह पर लिखा होगा कि this building is preserved, conserved by the Archaeological Survey of India. आपको जो इन्फॉर्मेशन दी जा रही होगी उस महल के बारे में या लोगों के बारे में या हिस्ट्री के उस एपिसोड के बारे में, तो वो आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के द्वारा दिया जा रहा होगा। तो मेरे ख्याल से आप इसके बारे में बहुत अच्छे से परिचित हैं। You all are well acquainted by the Archaeological Survey of India और with the Archaeological Survey of India. So when Cunningham, अब क्या हुआ जब ये रिसर्च का काम चल रहा था, क्यों चल रहा था, इसके पीछे बड़ी सिंपल सी चीज़ है कि जब भारत में अंग्रेज आ रहे हैं तो जब उनको ये हुआ कि अब भारत धीरे-धीरे उनके लिए ही है और उनका कंट्रोल हो गया पूरी तरीके से, तो इस देश में रूल करना है और इस देश में रूल करने के लिए इस देश को समझना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो इस देश के कल्चर की, इस देश की हिस्ट्री की, यहाँ की अंडरस्टैंडिंग बहुत ज़रूरी है। और किसी को भी समझने के लिए किसी देश, काल, परिस्थिति, व्यक्ति, किसी को भी समझने के लिए उसका अतीत समझना बहुत महत्वपूर्ण है। अतीत नहीं समझेंगे तो उसको भी नहीं समझ पाएंगे। अतीत से उसका एक, पास्ट से उसका एक बहुत बड़ा लिंकेज होता है, ठीक है। तो कंट्री का कल्चर, कंट्री के बारे में समझना है तो पास्ट को तो समझना ही पड़ेगा। ऑलराइट, इसलिए ये सारा कुछ पूरा खेल शुरू हो गया। अब जब कनिंघम आया तो ये पूरा टॉपिक क्या कह रहा है, कनिंघम्स कंफ्यूजन, यानी कनिंघम को कुछ समस्या है, कुछ कंफ्यूजन है, कुछ तरीके की, अ, उसकी जो अवधारणा है, कुछ कॉन्सेप्ट्स हैं, कुछ आइडियाज़ हैं, उनमें वो कंफ्यूज है, यानी क्लैरिटी नहीं है, एकदम स्पष्टता नहीं है उसके दिमाग में। किन चीज़ों को लेके कंफ्यूजन है, देखो। तो जब कनिंघम पहला डायरेक्टर जनरल बना आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया का और आर्कियोलॉजिकल एक्सकेवेशन शुरू हुए, when he started the archaeological excavations, means to say when he started exploring and researching on the sites. Excavation means उसको क्या करना, डिग आउट करना, ठीक है, उसको डिग आउट करना so that you can uncover the hidden areas और द रीजंस। सो जब अनकवरिंग उसकी शुरू हुई in the mid nineteen century, mid nineteen century में आप देख रहे हैं कि मिड नाइनटीन सेंचुरी में ही आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की स्थापना हो रही है। So this time period archaeologist prefer to use the written record. अब किस बेसिस पर, हमने कहा कि अंडरस्टैंडिंग करनी है इंडिया की, तो किस बेसिस पर अंडरस्टैंडिंग करें, जो रिसर्च करेंगे, एक्सप्लोरेशन करेंगे, उसका कुछ बेसिस होना चाहिए ना। तो देश को समझने के लिए इन्होंने क्या देखा कि उस जमाने में जो रिटन रिकॉर्ड्स अवेलेबल हैं, इसके अलावा कुछ था भी नहीं। तो जो रिटन रिकॉर्ड्स अवेलेबल थे उस ज़माने में, चाहे वो संस्कृत ग्रंथ हों, चाहे वो वेदास हों, चाहे वो बुद्धिस्ट ग्रंथ हों, चाहे वो चाइनीज़ लिटरेचर्स हों, तो जो भी पुराने स्कॉलर्स के बाहर से आए हुए लोगों ने जो भारत के बारे में लिखा, या इंडिया के ही जो स्कॉलर्स ने या और दूसरे दूसरे जो बड़े लोगों ने अपने डॉक्यूमेंट्स लिखे, या जो पहले से धर्मसूत्रा शास्त्रा से अवेलेबल थे, तो कुल मिला के कहने का मतलब जो रिटर्न रिकॉर्ड्स हैं इन पर इन्होंने सबसे ज़्यादा रिलाई किया। अब क्यों करेंगे? क्योंकि उनकी जो टेंडेंसी है ना वो रिटर्न रिकॉर्ड्स के ऊपर ही रिलाई करने की है। ऐसा क्यों? क्योंकि मेसोपोटामिया में भी जो टेबलेट मिला था उस टेबलेट को ये पहचान पा रहे थे, समझ पा रहे थे, तो इनको सबसे आसान यही लगता था। और बाकी चीज़ें इनको क्या लगती थी, कॉम्प्लिकेट लगती थी। दूसरे, अ, पूरे रीजन के कल्चर को, अ, कस्टम को, ट्रेडिशन को, उनके, उनके आइडियाज़ को, थॉट प्रोसेस को समझना इतना आसान नहीं होता है, ठीक है। वो आपके यूरोप से रिलेटेड होता तो शायद आसानी से समझ सकते थे। तो टेबलेट मेसोपोटामिया का बहुत कुछ हेल्पफुल था उनके लिए, लेकिन इंडिया में तो कुछ ऐसा है नहीं, वो बाद में समझ में आ रहा है जब आप आगे बढ़ोगे तो। अभी तो जो रिटर्न रिकॉर्ड्स हैं वो हमारे लिए समझ में आ रहे हैं, तो हम इन्हीं को इस्तेमाल करेंगे। तो उस ज़माने में जो रिटर्न रिकॉर्ड्स अवेलेबल थे, जैसे टेक्स्ट यानी रिटर्न रिकॉर्ड और इंस्क्रिप्शंस। इंस्क्रिप्शन आपको पता ही है कि जैसे किसी भी आयरन या मतलब किसी भी मेटल प्लेट या स्टोन सरफेस के ऊपर या मेटल सरफेस या स्टोन सरफेस के ऊपर कुछ लिखा हुआ, उकेरा हुआ, इनग्रेव किया हुआ, खुदा हुआ, उसको इंस्क्रिप्शन कहते हैं। ऑलराइट, तो ये रिटर्न रिकॉर्ड, ये टेक्स्ट, ये inscriptions, they serve as the guide to investigation, यानी इनकी इन्वेस्टिगेशन के लिए जो गाइड करने का काम कर रहे थे ये यही रिकॉर्ड्स थे, ये यही डॉक्यूमेंट्स थे, ये यही एविडेंसेस थे। ऑलराइट, चलो, तो in fact Cunningham's main interest was in the archaeology of the early historic sixth century before common era to fourth century before common era and the later period. क्यों? क्योंकि जितने भी रिटर्न रिकॉर्ड्स अवेलेबल हो रहे थे उस जमाने में, जितने भी टेक्स्ट अवेलेबल हो रहे थे, जितने भी इंस्क्रिप्शंस अवेलेबल हो रहे थे उस जमाने में, ये ज़्यादातर बिलोंग करते थे सिक्स सेंचुरी के आसपास, six century before common era. जैसे कि महाजनपद, दो राइज ऑफ महाजनपद या इमरजेंस ऑफ महाजनपद, और इसके बाद फिर मौर्यास का फाउंडेशन, उसके बाद फिर मौर्य डायनेस्टी के बारे में, तो ये जो मगध है, राइज ऑफ मगध, ये सब कुछ यहीं से ज़्यादातर रिटर्न रिकॉर्ड्स या डॉक्यूमेंट्स इंडिया की हिस्ट्री को लेकर आगे बढ़ रहे थे। तो कनिंघम को यहाँ से क्लियर रिकॉर्ड मिल रहे थे, इसलिए कनिंघम ज़्यादा इंटरेस्टेड क्या था, अर्ली हिस्ट्री जो कि इस टाइम पीरियड को बिलोंग करती थी। इसके पहले के कोई रिटर्न रिकॉर्ड अवेलेबल नहीं थे, नॉट अवेलेबल, नॉट अवेलेबल। तो इसके पहले का कुछ अवेलेबल था नहीं। तो कनिंघम का कंफ्यूजन क्या है, कनिंघम का कंफ्यूजन अभी और क्लियर हो जाएगा। कंफ्यूजन सिर्फ यही था कि जब उसके पास इसके पहले की चीज आएगी समझ में आ गई बात? यानी जो अवेलेबल रिकॉर्ड्स हैं, जिस टाइम फ्रेम को बिलोंग करते हैं वो रिकॉर्ड्स, उसके पहले की अगर कोई चीज़ कनिंघम के सामने आ जाएगी तो फिर वो कंफ्यूज हो जाएगा कि ये किस टाइम पीरियड को बिलोंग करती है। ऑल राइट, देखो, he use the accounts left by Chinese Buddhist pilgrims. ये देखो मैंने कहा जैसे कि फाह्यान हो गया, इत्सिंग हो गए, हेनशांग हो गए, ये सब चाइनीज स्कॉलर्स थे जो आए भारत में बुद्धिस्ट स्टडीज़ के लिए, बुद्धिस्ट स्टडीज़ के लिए, बुद्ध की शिक्षाओं को पढ़ने समझने के लिए बहुत समय भारत में रहे। इन्होंने अपने डॉक्यूमेंट्स लिखे आगे जाके। ऑलराइट, तो ये सब इसी पर्टिकुलर टाइम पीरियड के दौरान आएंगे, फोर्थ टू सेवनटीन सेंचुरी के दौरान आएंगे। <clears throat> मतलब जिस टाइम पीरियड की बात है ये रिटर्न रिकॉर्ड्स उस समय नहीं आए, ये बाद में, बट ये जो टाइम पीरियड कवर करते हैं वो सारा टाइम पीरियड सिक्स सेंचुरी के आसपास का शुरू होता है। चलो, तो अर्ली सेटलमेंट्स को अनकवर करने के लिए, लोकेट करने के लिए, फाइंड आउट करने के लिए कनिंघम क्या कर रहा है? कनिंघम इन चाइनीज और बुद्धिस्ट पिलग्रिम्स के जो रिटर्न रिकॉर्ड्स हैं, ओके, जो ट्रेवलॉग्स हैं, इन पर वो भरोसा कर रहा है। Alright, Cunningham also collected, documented and translated inscriptions. आप उदाहरण के लिए उस जमाने में जो सर्वे अवेलेबल थे, उस जमाने में जो इंस्क्रिप्शंस अवेलेबल हो पाए थे पॉसिबल, ठीक है, जैसे अशोक के जो भी इंस्क्रिप्शंस वगैरह डिकोड हो पा रहे हैं, तो कनिंघम इन पर भी भरोसा कर रहा था। क्यों? क्योंकि ये धीरे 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 डिकोड हो पा रहे थे। तो जो चीज़ समझ में आ रही है उस पर भरोसा करना आसान है, जो चीज़ समझ में नहीं आएगी उस पर भरोसा करना बड़ा मुश्किल हो जाएगा। तो कनिंघम इन चीज़ों पर भी भरोसा कर रहा था। Alright, so when he excavated sites he tended to recover artifacts that he thought had cultural value. तो जब <clears throat> उसने एक्सकेवेशन शुरू किया, when he excavated sites, उसकी टेंडेंसी किधर थी? तो जब उसने एक्सकेवेशन शुरू किए, when he excavated sites he tended to recover artifacts, वो उन्हीं आर्टिफैक्ट्स को ज़्यादा ध्यान दे रहा था, उसकी tendency, he was tend to recover the artifacts, वो उस तरीके के आर्टिफैक्ट्स में ज़्यादा इंटरेस्टेड हो रहा था that he thought had cultural value. Cultural value means to say they belongs to this particular period और they are actually verifying the written records. तो कोई भी ऐसी चीज़ जिसका कल्चरल इंपॉर्टेंस या वैल्यू निकल के आ जाए और जो इस पर्टिकुलर टाइम पीरियड जो कि रिटर्न रिकॉर्ड में लिखी हुई है इसके साथ मैच कर जाए, उसको प्रूफ करने में, उस एविडेंस को समझने में कनिंघम ज़्यादा इंटरेस्ट ले रहा था। He was tend to recover all those artifacts, alright, that he thought had cultural value. Cultural value मतलब जो हमारे पुराने रिकॉर्ड्स के साथ में मैच कर रहे हों, तो उसकी जो रुचि है, उसका जो इंटरेस्ट है वो इस तरफ ज़्यादा जा रहा था। तो अ साइट लाइक हड़प्पा, अब जो रिटर्न रिकॉर्ड्स हैं वो सिक्स सेंचुरी के आसपास के हैं, अभी आपने देख लिया, ठीक है, और ये लोग तो बहुत बाद में आए, फोर्थ टू सेवन सेंचुरी के लोग हैं ये लोग।
यानी एंशिएंट इंडियन हिस्ट्री जब लगभग बाद में जाके अपने खात्मे की तरफ है हमारी, यानी जो हम इंडिया की एंशिएंट इंडियन हिस्ट्री पढ़ते हैं इसका जो लेटर हाफ पीरियड है, और इनफैक्ट जब अपने वो एंड पोर्शन की तरफ जा रही है और इंडिया का हम मिडेवल पोर्शन पढ़ना शुरू करते हैं, तब ये लोग आ रहे हैं, ठीक है, मौर्य काल में, गुप्त काल में, ठीक है। तो उसके पहले तो एक बहुत लंबा समय है ना इंडिया में सेटलमेंट का, एग्रीकल्चर के डेवलपमेंट का, फिर अर्बनाइजेशन का, है ना, स्टोन एज से लेके पूरा मेटल एज तक, मेटल एज के बाद फिर एग्रीकल्चर से लेके पूरा अर्बनाइजेशन तक, इसके बारे में तो कोई रिटर्न रिकॉर्ड्स थे ही नहीं। तो जब हड़प्पा की तरह की site, a site like Harappa which was not part of the itinerary of the Chinese pilgrim, itinerary मतलब समझते हैं लिस्ट काइंड ऑफ, ठीक है। तो हड़प्पा की तरह की साइट्स जो कि चाइनीज स्कॉलर और बुद्धिस्ट स्कॉलर या चाइनीज पिलग्रिम्स जो इंडिया में आए थे उनकी ट्रैवल लिस्ट में, उनके डॉक्यूमेंट की लिस्ट में नहीं थी, उनके डिस्क्रिप्शन में नहीं थी, and was not known as an early historic city, और जिसको पुराने शहर के तौर पर लोग जानते ही नहीं थे, it was completely unknown, it remain complete mystery to the local people. Local लोग इसके बारे में कहीं से कहीं तक सोच ही नहीं सकते थे। तो जब वो चीज़ें मिलेंगी, alright, did not fit very neatly within his framework. तो कनिंघम जो है उसकी इन्वेस्टिगेशन में हड़प्पा की साइट कहीं से कहीं तक फिट ही नहीं होती थी। हड़प्पा तो उसके इमेजिनेशन में नहीं था, क्योंकि वो मान के चल रहे थे कि इंडिया की जो हिस्ट्री शुरू होती है वो सिक्स सेंचुरी बीसी के आसपास से शुरू होती है। गंगा वैली में जब अर्बन सेटलमेंट शुरू होंगे या महाजनपद का जो इमरजेंस होगा, वहां से इंडिया की हिस्ट्री शुरू होती है और उसके पहले इंडिया की हिस्ट्री है ही नहीं। तो this is how they were thinking about the history of India. Alright, so although Harappan artifacts were found fairly often during the nineteen century, आपको पढ़ाया गया है जैसे 1861, तो 1861 में Archaeologikalsurveyofindia की स्थापना हुई, ये मैं अभी बता रहा हूँ, अभी थोड़ी देर पहले। लेकिन जब बिगनिंग पढ़ाया था तो आपको क्या बताया था कि 1856 के आसपास हड़प्पा की सील्स वगैरह मिल गई थी, हड़प्पा की Bricks मिल गई थी। इनफैक्ट आपको कहानी में ये भी बताया था, इसी में आप देखोगे साइड में बॉक्स में क्या लिखा हुआ है कि हड़प्पा को जब खोजा गया तो उस दौरान क्या हुआ, उस दौरान रेलवे लाइन बन रही थी यहाँ पे, और रेलवे लाइन के डेवलपमेंट के दौरान क्या हुआ, बहुत सारी ये जो Bricks मिली, इन Bricks को पूरी की पूरी जो है वो रेलवे लाइन में इस्तेमाल कर लिया गया। अब अगर ये कहीं से कहीं तक हिस्ट्री के डॉक्यूमेंट में इंक्लूडेड होता तो शायद उसका नाश नहीं होता, नाश ही तो कर दिया पूरी तरीके से। पूरी हड़प्पा की साइट, इतनी सुंदर साइट, इतनी डेवलप साइट, शायद हमें कुछ ऐसी चीज़ मिल जाती जो हमें हड़प्पा के स्क्रिप्ट समझने में हेल्प कर देती, या फिर कुछ और यूनिक चीज़ें मिल जाती। तो जब तक रेलवे लाइन बिछी तब तक तो हड़प्पा पूरी तरीके से या मैक्सिमम तरीके से शैटर्ड और डिस्ट्रॉयड हो चुका था, और इनफैक्ट उसकी बहुत सारी स्ट्रेटिग्राफी जो है पूरी डैमेज हो चुकी थी। ऑलराइट, वो तो फिर बाद में आप कह दो 1920 के आसपास, है ना, ट्वेंटियथ सेंचुरी में, मतलब लगभग लगभग देख लो तो 60 साल 70 साल का डिफरेंस हो जा रहा, 60 टू 70 ईयर्स का डिफरेंस बहुत होता है। और 60 टू 70 ईयर्स के डिफरेंस के बाद फिर हड़प्पन साइट्स में एक्सकेवेशन प्रॉपर होना शुरू हो रहा है। तो जब हड़प्पन आर्टिफैक्ट्स मिलते भी थे, were found fairly often during the nineteen century. तो नाइनटीन सेंचुरी के दौरान जब यदा कदा कभी ऐसे ही रेलवे, रेलवे लाइन बन रही है या कोई दूसरा काम हो रहा है, उस दौरान उस पर्टिकुलर नॉर्थ वेस्ट एरिया के आसपास से कुछ हड़प्पा के आर्टिफैक्ट्स मिलेंगे भी, कुछ पुरानी आईवीसी इंडस वैली सिविलाइजेशन से रिलेटेड पुराने फैक्ट्स मिलेंगे भी, तो क्या होगा, <clears throat> and some of these reached Cunningham, और जब वो कनिंघम के पास पहुंचेंगे, क्योंकि ये डीजी हैं, डायरेक्टर जनरल है, तो इनके पास वो चीज़ें आएंगी। He did not realise how old these were. तो अब वो कैसे समझ में उसको आएगा, अब वो कैसे पता लगा ले। उस ज़माने में साइंटिफिक टेक्निक्स इतनी एडवांस थी नहीं, तो डेटिंग करना मुश्किल होता था, उसकी डेट को पता लगाना थोड़ा सा मुश्किल होता था। ऑलराइट, और इसके अलावा वो डेटिंग करे भी, इंटरेस्ट भी ले, क्योंकि बाकी चीज़ों की तो आगे जाके डेटिंग होगी ही, तो उसको प्रॉब्लम क्या थी, उसको प्रॉब्लम ये थी कि इंडिया की हिस्ट्री जो शुरू हो रही है उसके आसपास के जो हमारे पास रिटर्न रिकॉर्ड्स हैं, इन रिकॉर्ड्स के हिसाब से तो ये जो आर्टिफैक्ट्स हमको मिल रहे हैं उसमें फिट ही नहीं हो रहा है ये। तो ये क्या करता था, उनको ध्यान ही नहीं देता था एक तरीके से। Alright, so Harappan seal was given to Cunningham by an English man. तो एक अंग्रेज आया होगा, गोरा व्यक्ति आया होगा, उसने कनिंघम को दिया होगा, साहब देखो ये बड़ा सुंदर टाइप का कुछ दिख रहा है, ज्वेलरी होगी, कुछ बर्तन होगा, या कोई सील होगी, या कुछ और कोई स्टैचू होगी। तो जब कनिंघम के पास वो आया, he noted the object but unsuccessfully tried to place it within the time frame with which he was familiar. देखा बड़े सुंदर तरीके से, बड़े बेहतरीन दिख रही है, लेकिन जबरदस्ती उसको कहाँ रखने की कोशिश कर रहा है, उसको वहाँ रखने की कोशिश कर रहा है जिस एरिया या जिस टाइम पीरियड को बिलोंग नहीं करती। तो वो है बहुत पहले की, लेकिन उसको वो ज़बरदस्ती कहाँ रखने की कोशिश कर रहा है, वो सिक्स सेंचुरी के इतिहास या उस टाइम फ्रेम में रखने की कोशिश कर रहा है जिस टाइम फ्रेम से वो फैमिलियर है। तो होता है ना कई बार, मान लो हमें कोई चीज़ नहीं पता होती है, तो अब ये है कि आप मान लो जैसे आप आपने किसी से पूछा और उसको वो चीज़ नहीं पता है, तो कई बार मान लो समझदार व्यक्ति है, हम्बल व्यक्ति है, तो कह देगा नहीं पता मुझे। बड़ा आसान होता है ये कहना और इससे आदमी हल्का भी रहता है। लेकिन कुछ अब ये यार कि नहीं बताएंगे तो दिक्कत हो जाएगी, कुछ ना कुछ तो बताना ही पड़ेगा, तो फिर ज़बरदस्ती वो वो बताएगा या बताएगी जो वो जानता है या जानती है। मतलब भले वो चीज़ उससे रिलेवेंट हो या ना हो, ज़बरदस्ती आपको उससे कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ रिलेट करके, है ना, कंफ्यूज कर देने की। तो कनिंघम का कंफ्यूजन क्या है, यही कंफ्यूजन है कि he is trying to place that seal, जो सील इंग्लिश मैन अंग्रेज ने कनिंघम को ला के दी, उस सील को क्या कर रहा है, ज़बरदस्ती कहाँ प्लेस करने की कोशिश कर रहा है, उस टाइम फ्रेम में फिट करने की कोशिश कर रहा है जिससे वो फैमिलियर है।
All right, चलो। So this was because he, like many others, thought that Indian history began with the first cities in Ganga valley. मतलब सिंपल, चैप्टर 2 में हम इसके बारे में डिटेल पढ़ेंगे। चैप्टर 2 की कहानी शुरू ही यहाँ से होती है। तो एक्चुअल में अगर हड़प्पा नहीं होता तो आपका एक चैप्टर कम हो गया होता, आपका एक चैप्टर कम हो गया होता, चैप्टर 2 से आपकी हिस्ट्री की कहानी शुरू होती, तो आप एक तरह से खुश भी हो रहे हो, लेकिन ये खुश होने की बात नहीं, ये बहुत ज़्यादा दुखी होने की बात है, क्योंकि साथ ही साथ आपको आपके इतिहास में गौरवान्वित होने, प्राउड फील करने की एक, एक जो अपॉर्चुनिटी है वो भी आप खो देते। क्योंकि अभी आपके पास जो अपॉर्चुनिटी है वो ये है कि this Indian subcontinent has the legacy of one of the oldest, uh, settlement, और कह दो कि इस एरिया में जो सेटलमेंट है ये सेटलमेंट सबसे पुराने सेटलमेंट्स में से एक है। दुनिया में जब कहीं पर कोई नहीं रहता था तब भारतीय महाद्वीप में लोग रहते थे, और साथ-साथ खास बात कि यहाँ पर अर्बनाइज्ड सेटलमेंट था। तो ये चीज़ आप नहीं कह पाते और यही कहते कि हमारा इतिहास बहुत पुराना नहीं है, यानी हम लोग बहुत नए हैं अभी। तो एक स-, थोड़ा सा चैप्टर भले जुड़ा लेकिन प्राउड फील होने लगा आपको। ऑलराइट, तो चैप्टर 2 की कहानी जहाँ से शुरू होती है उसी टाइम फ्रेम में सोच रहा था कनिंघम कि ये भी चीज़ें बिलोंग करती होगी, या वो ये सोचता था कि भारत का इतिहास भी यहीं से शुरू होता है। So given his specific focus it is not surprising that he miss the significance of Harappa. तो ये कोई अचरज की बात नहीं है, दैट इज नॉट सरप्राइजिंग कि Cunningham because of his confusion and because of his inappropriate और you can say the wrong approach, he, uh, कह सकते हो कि मिस्ड, पूरी तरीके से उसने ये अपॉर्चुनिटी, ये अवसर खो दिया कि वो आगे इतिहास को हड़प्पा के महत्व के बारे में बता सके। ऑलराइट, तो ये एक चीज़ हो गई। नाउ मूविंग टू कि जब आगे जाके लोगों को पता चला अ न्यू ओल्ड सिविलाइजेशन, कितनी अच्छी बात लिखी हुई है, एक नई पुरानी सभ्यता, मतलब बहुत पुरानी सभ्यता जो हमारे सामने एक नई सभ्यता के तौर पर आ रही है। नई क्यों? ये ऐसा ही है कि हमें पता ही नहीं है ना, हमारे लिए तो वो नया ही है, लेकिन एक्चुअल में वो नया नहीं है, वो हमारा ही एक पार्ट था या हमारे सेटलमेंट का एक पार्ट था जो बहुत पुराना है। सो सबसीक्वेंटली सील्स वर डिस्कवर्ड, बाद में आगे जाके हड़प्पा में बहुत सारी मोहरें और बहुत सारी चीज़ें आर्कियोलॉजिस्ट ने खोजी, ठीक है, जैसे कि दयाराम साहनी, तो आपको पता ही है, मैंने बताया 1920 के आसपास, तो ट्वेंटियथ सेंचुरी में यहाँ फिर एक्सकेवेशन तेज हो गए। एक्सकेवेशन क्यों तेज हुए, उसका रीज़न सिंपली यही था कि आगे जाके क्या हुआ कि कुछ समय के लिए तो Archaeologikalsurveyofindia की फंडिंग ही बंद हो गई थी, तो बहुत खास इनको मिल नहीं रहा था, तो अंग्रेजों ने कहा कि यार हम और दूसरी जगह खर्चा वर्चा करें, कि आप फालतू यहाँ खुदाई उदाई में पड़े, हमको क्या है इंडिया की हिस्ट्री में इतना इंटरेस्ट। लेकिन बाद में फिर मार्शल के टाइम पर ठीक ठाक थोड़ा फंडिंग वंडिंग आई और यहाँ एक्सकेवेशंस हुए, और एक्सकेवेशन के बाद यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें निकल के आई। क्या निकल के आई? यही जो नयापन निकल के आएगा, जो न्यू चीज़ें निकल के आएंगी वो ये है कि दयाराम साहनी भाई साहब हैं, ठीक है, आगे जाके आर डी राखल दास बनर्जी हैं, तो इन लोगों ने चीज़ों को एक्सकेवेट किया, बहुत सारे नए बर्तन हो गए, ज्वेलरी हो गई, सील हो गई, और ये ढेर सारी जो चीज़ें इन्होंने एक्सकेवेट करी और इनके इंपॉर्टेंस को समझा। इट वॉज देन that their significance begin to be realize, यानी इनका महत्व समझ में आने लग गया कि ये बहुत पुरानी है, ये जो एक्स यहाँ पर आर्टिफैक्ट्स मिल रहे हैं ये आर्टिफैक्ट्स इनफैक्ट ऐसे टाइम पीरियड को बिलोंग करती है, अभी आ जाएगा आगे ही, ऐसे टाइम पीरियड को बिलोंग करती है जब दुनिया में रेयर लोकेशंस पर सेटलमेंट थे। ऑल राइट, चलो <clears throat> फिर आगे हड़प्पा तो हो ही गया, राखलदास बनर्जी ने आगे जाके मोहनजोदाड़ो की भी खोजी कर दी, और हड़प्पा और मोहनजोदाड़ो में क्या हुआ, यूनिकनेस या एक तरीके से कनेक्टिविटी आ गई। All right, Rakhal Das Banerjee found similar seals at Mohenjodaro, इससे क्या हुआ, leading to the conjecture, means there was a connection, एक कनेक्शन स्टैब्लिश हो गया हड़प्पा और मोहनजोदाड़ो के बीच में। और फिर बाकी आगे जाके छोटी-छोटी साइट्स जो हैं उनको भी डिस्कवर किया गया, तब पता चला कि this is a single archaeological culture, यानी हड़प्पा हो गया, मोहनजोदाड़ो हो गया, आगे जाके लोथल हो गया, कालीबंगा हो गया, ढोलावीरा हो गया, सुरकोटदा हो गया, चन्हूदड़ो हो गया, तमाम एक्सेट्रा एक्सेट्रा डिफरेंट जो साइट्स हैं, ये साइट्स एक सिंगल आर्कियोलॉजिकल कल्चर को बिलोंग करती हैं। ओके, तो 1924 में फिर आगे जाकर इन साइट्स के एक्सकेवेशंस के बेसिस पर उस समय जो डायरेक्टर जनरल था Archaeologikalsurveyofindia का, जिसका नाम लिया मैंने अभी, जॉन मार्शल, इसने क्या अनाउंस किया, अब सारे इंपॉर्टेंट काम बड़ा अधिकारी ही करता है ना, तो क्रेडिट इनको गया इस, अ, खोजने का, लेकिन अनाउंसमेंट एक होता है ना फॉर्मल अनाउंसमेंट, तो फॉर्मल अनाउंसमेंट किसने किया, जॉन मार्शल ने दुनिया को बताया। क्या बताया कि एक नई सभ्यता को हमने खोजा, a new civilisation Indus valley को हमने खोजा है, और दुनिया को ये बताया कि जो नई सिविलाइजेशन है ये सिविलाइजेशन सिंधु नदी के किनारे है। क्या ये एक्चुअल में नई सिविलाइजेशन थी? नहीं, ये तो हज़ारों साल पुरानी सिविलाइजेशन थी जिसको कुछ लोगों ने बाद में खोजा। ठीक है, हमारी कोई चीज़ गुम गई थी उसको हमने खोज लिया, तो नया नहीं, इसीलिए पर फिर भी कह सकते हो न्यू ओल्ड सिविलाइजेशन। बाद में आगे जाके सत्येंद्रनाथ रॉय, ठीक है, <clears throat> ये क्या कहते हैं, सुरेंद्रनाथ रॉय हैं, S N Roy noted in the story of Indian archaeology, किताब लिखी है उन्होंने एक, uh, story of Indian archaeology, S N Roy ने, इन्होंने भी एक्सकेवेशन में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है। ये क्या कह रहे हैं कि इस डिस्क्लर, इस डिक्लेरेशन के साथ, इस डिस्कवरी के साथ में Marshall left India 3000 years older than he had found her, यानी जब वो भारत आया था तो जिस टाइम फ्रेम में आया था उससे 3000 साल पीछे लेके गया, यानी भारत उसके समय में जहां पर वो था, है ना, या जिस समय पे भारत को उसने पाया था, पाए था, पाया था का मतलब है कि जब हम एक्सकेवेट करना शुरू किए, एक्सप्लोर करना शुरू किए, तो हमने सिक्स सेंचुरी के आसपास इंडिया को देखा, लेकिन एक्चुअल में इंडिया की कहानी तो 3000 साल पहले से शुरू हो रही थी। तो अभी तक भारत का इतिहास जहां से वो लोग मान रहे थे, यहां से और 3000 साल पीछे हो गया भारत का इतिहास, या पुराना हो गया कुल मिला के कहने का मतलब। All right, so this was because similar till then unidentified seals were found at excavation. Okay, <clears throat> इसका कारण ये था क्योंकि बहुत सारी वहाँ पे जो सील, मोहरें, बर्तन या और आर्टिफैक्ट्स मिल रहे थे, इनकी समानता मेसोपोटामिया से भी हो रही थी। तो मैंने अभी कहा ना कि अब क्या होगा, अब ये लोग रिलेट कर देंगे इसको कि इंडस वैली सिविलाइजेशन जो है ये ओल्डेस्ट सिविलाइजेशन में से है, पुराने सिविलाइजेशंस में से है, और इनफैक्ट दुनिया में जब पुरानी सिविलाइजेशन जैसे कि मेसोपोटामिया जैसी सिविलाइजेशन जब एग्जिस्ट करती थी तो उनका कनेक्शन मेसोपोटामिया से भी था या मेसोपोटामिया का कनेक्शन उनसे भी था। ऑलराइट, तो ये एक नई चीज़ दुनिया को पता चलेगी कि यार ये समकालीन थी, कंटेम्प्रेरी थी, मेसोपोटामिया के कंटेम्प्रेरी सिविलाइजेशन है। इससे आपका मान बढ़ेगा, इससे आपका सम्मान बढ़ेगा। सम्मान क्यों बढ़ेगा? वो पहले हम लोग को थोड़ा सा इस तरह से देखते थे कि अरे कोई बहुत इनका बैकग्राउंड नहीं है, सिविलाइजेशनल बैकग्राउंड नहीं है, ठीक है, यूरोप का बहुत बड़ा सिविलाइजेशनल बैकग्राउंड है और तमाम दुनिया भर की चीज़ें। लेकिन अब इससे क्या प्रूफ हो जाएगा कि no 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 no, उस टाइम पे भी जब वो कह रहे हैं कि हम सिविलाइज्ड हैं, उस टाइम पे भी हम उनसे ज़्यादा सिविलाइज्ड थे। तो तीन हज़ार साल पहले तो यहाँ पे लिखा है, वो अभी और आगे लेटेस्ट रिकॉर्ड्स के हिसाब से पाँच हज़ार साल चला गया है, और अभी और अगर रिसर्च होते रहे बढ़िया एक्यूरेट तो शायद और पीछे चला जाएगा। तो फिर भी ये सात हज़ार से पाँच हज़ार साल पुराना है। ओके, चलो। <clears throat> In fact John Marshall's stint as director general of the ASI marked a major change in Indian archaeology. क्यों? तो डायरेक्टर जनरल जो थे ये Archaeologikalsurveyofindia के उस, उस समय, यानी जॉन मार्शल, तो इसके पहले के जितने भी डायरेक्टर जनरल आ रहे थे उनके कंपैरिजन में ये बहुत इंपॉर्टेंट इसलिए भी है क्योंकि इसने जो कॉन्ट्रीब्यूशंस दिए हैं, ये कंट्रीब्यूशन आर्कियोलॉजी में बहुत बड़े बदलाव लेके आया। क्यों बदलाव लेके आया? Because he was the first professional archaeologist. आप, आप कहोगे कि पहले वाले लोग आर्कियोलॉजिस्ट नहीं थे। नहीं, पहले वाले लोग जो थे वो प्रोफेशनल आर्कियोलॉजिस्ट नहीं थे। पहले वाले लोग में से ज़्यादातर लोग क्या होते थे, या तो हिस्ट्री विस्ट्री पढ़ के थोड़े बहुत ऐसे उस सब्जेक्ट को बिलोंग करते रहे होंगे, या फिर आर्मी वगैरह के बैकग्राउंड से रहे होंगे। तो ऐसे लोग थे जिनको थोड़ा बहुत इंटरेस्ट रहा होगा भारत के इतिहास में, या फिर खजाना वजाना खोजने के लालच वालच में कुछ ऐसा, वो आ गए होंगे यहाँ पर और उन्होंने एक्सकेवेशन शुरू कर दिया। बट ये कौन था? ये प्रोफेशनल आर्कियोलॉजिस्ट है, और इसके पास क्या है, भारत में काम करने के पहले भी और तमाम दूसरे जगह अलग-अलग साइट्स पे आर्कियोलॉजी का एक्सपीरियंस था। तो इंडिया जब ये आया तो वो अनुभव लेके आया। वो अनुभव कौन सा? बाहर काम करने का, जैसे ग्रीस में इसने काम किया था, क्रेट में काम किया था, ऑल राइट। तो इन जगहों पर जो एक्सकेवेशंस किए थे वहाँ का जो एक्सपीरियंस है उसको ये लेके आएगा, जो कि यहाँ हमारे, हमारे लिए बहुत काम आएगा। So Cunningham he too was interested in spectacular finding. Problem बस एक यही है कि ये लोग थोड़ा सा फैसिनेशन वाले, अ, अ, एस्पेक्ट की तरफ ज़्यादा जाते हैं। ये एक जो इस्टेब्लिश्ड नैरेटिव्स थे उस ज़माने के, उसकी तरफ ज़्यादा जाते थे। मतलब कहने का कि जब भी फाइंडिंग्स हो रही है ना, तो फाइंडिंग्स में हमेशा ऐसी चीज़ों को खोजने में लगे रहेंगे जिस खोज से बहुत तेज़ी से नाम हो जाए Archaeologikalsurveyofindia का। कोई ऐसी स्पेक्टेकुलर फाइंडिंग मिल जाए, कोई खजाना जैसा मिल जाए, कुछ ऐसा पैसा मिल जाए, कुछ गोल्ड जैसा मिल जाए, है ना, लालच टाइप का, ग्रीड टाइप की, तो कोई ऐसी बड़ी स्पेक्टेकुलर फाइंडिंग मिल जाए जिससे Archaeologikalsurveyofindia या, जॉन मार्शल या कनिंघम जैसे लोग जो थे वो लोग अपना भी नाम रोशन कर दें, ठीक है। तो जब उनको लगा कि नहीं नहीं इसमें तो भारतीयों का ही ज़्यादा भला हो रहा है तो फिर इंटरेस्ट कम हो जाएगा इन लोगों का। Okay, so he was equally keen to look for patterns of everyday life. साथ साथ जैसे मेसोपोटामिया की चीज़ें थी ना, जो जो मेसोपोटामिया में मिला था उससे क्या हो रहा था, उससे ये लोग उस ज़माने के लोगों की जो डेली लाइफ पैटर्न थी ना, डेली लाइफ की एक्टिविटीज़ थी, उसको भी बहुत अच्छे से समझ पा रहे थे। लेकिन हड़प्पा की खोज में मेसोपोटामिया, मेसोपोटामिया का जो पैटर्न था वो नहीं दिख रहा है। मतलब कहने का, हड़प्पा की डिस्कवरी से इतनी मेहनत करने के बाद भी सिर्फ कहानियां ही मिल रही थी और वो कहानियां भी पॉसिबिलिटीज़ और एजम्पशंस के ऊपर थी। ओके, हंड्रेड परसेंट कन्फर्मेशन नहीं मिल रहा था। आप इनफैक्ट आज ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में जो किताब पढ़ रहे हो उसमें भी हंड्रेड परसेंट कन्फर्मेशन की चीज़ नहीं है। तो जब खोज हुई होगी उस ज़माने में कितना कन्फ्यूजन रहा होगा आपको पता है। जब आज, आज के डेट में ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में हम हंड्रेड परसेंट किसी भी चीज़ को कंफर्म नहीं कर सकते, वहाँ पे कोई, कोई प्रैक्टिस को या किसी भी तरीके के सिस्टम को वहाँ हम हंड्रेड परसेंट श्योर नहीं कर सकते कि ऐसा होता ही था, चाहे उनका पॉलिटिकल सिस्टम हो, चाहे उनका रिलीजियस सिस्टम हो, चाहे उनका लैंग्वेज हो। तो उस ज़माने में जब खोज हुई होगी तब तो बहुत और कन्फ्यूजन रहा होगा। तो इनका इंटरेस्ट क्या था कि मेसोपोटामिया की तरह हम यहाँ पर भी उस डेली लाइफ वाले पैटर्न की हिस्ट्री को समझ जाएं, ये थोड़ा सा मुश्किल हो रहा था। तो इनका इंटरेस्ट इधर भी था, कनिंघम की तरह ये भी इसी तरह काम करना चाह रहे थे। चलो, तो मार्शल ने यहाँ पर जब एक्सकेवेशन किया तो बहुत फ़ायदा करवाया, लेकिन उसके अप्रोच में कुछ एक तरीके से कहते हो मिस्टेक भी है जिसका एक नुकसान भी देखने को मिला। Marshall tended to excavate along regular horizontal units. Okay, तो मार्शल ने जितना भी एक्सकेवेशन किया, इस एक्सकेवेशन में क्या हुआ, नुकसान क्या किया उसने। एक्सकेवेशन जो होता है आगे जाके अभी और क्लियर हो जाएगा, चलो यहीं पे बता देता हूं मैं, क्योंकि आगे जाके दो वर्ड्स आ जाएंगे, हॉरिजॉन्टल आ ही गया है, ठीक है, वर्टिकल भी आगे आ जाएगा। तो क्या होता है, जैसे मान लो ये एक्सकेवेशन, अब इस इमेज से बता देता हूं मैं, तो इसमें क्या होता है कि स्ट्रेटिग्राफी जो होती है साइट की, इसको ध्यान देना ज़रूरी होता है, और मार्शल ने इस स्ट्रेटिग्राफी को इग्नोर किया। Okay, so he measured uniformly throughout the mound. इसने जितना भी एक्सकेवेशन किया ना, इस एक्सकेवेशन में दो तरीके से आप एक्सकेवेशन कर सकते हैं, एक तो वर्टिकल और दूसरा हॉरिजॉन्टल। ये दो मेन तरीके हो गए, बाकी और भी कुछ कुछ तरीके हैं। ओके, तो वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल दो तरीके से आप एक्सकेवेशन कर सकते हैं। मार्शल जो है जब एक्सकेवेशन कर रहा है उस दौरान ये क्या कर रहा है, स्ट्रेटिग्राफी को इग्नोर करके सिंपली जैसे एक साइट है, इस साइट को एक यूनिट मान के उसका एक्सकेवेशन कर रहा है। फॉर एग्जाम्पल हड़प्पा हो गया या मोहनजोदाड़ो हो गया, हड़प्पा हो गया या मोहनजोदाड़ो हो गया या लोथल हो गया या ढोलावीरा हो गया, कोई भी एक साइट का नाम ले लेते हैं हम। तो इस साइट को वो एक यूनिट मान के वहां पर कंप्लीटली एक्सकेवेशन करेगा। ओके, तो All the artifacts recovered from the same unit were grouped together. अब वहाँ उस एक यूनिट से जितने भी आर्टिफैक्ट्स मिलेंगे खुदाई के दौरान उनको वो एक साथ रख देगा, एक में ही ग्रुप कर देगा। Okay, even if they were found at different stratigraphic layers. तो इससे क्या होगा, परिणाम ये होगा, as the result valuable information about the context of these finds was irretrievably lost. मतलब <clears throat> इरिट्राइवेबली लॉस्ट का मतलब हुआ क्या कि हम उसको इस तरीके से खो देंगे कि दोबारा रिट्राइव नहीं कर सकेंगे, है ना। <clears throat> रिट्राइव करने का मतलब आपको पता है कि उसको रिकवर कर लेना। तो एक ऐसा लॉस होगा इस अप्रोच से जिसको रिकवर नहीं किया जा सकता था। क्यों? क्योंकि एक बार खुदाई हो गई, अब खुदाई हो गई तो फिर अब क्या, वो थोड़ा रिकवर कर लोगे उसको, है ना। तो एक तरीके से वो तो कंप्लीटली डैमेज हो गया। अब मैं इस एग्जाम्पल से आपको या कह दो इस इमेज से आपको स्ट्रेटिग्राफी का इंपॉर्टेंस समझा देता हूँ। देखो आप यहाँ पे क्या देख रहे हो, स्ट्रेटिग्राफिक प्रोफाइल देख रहे हो इस इमेज में। अब ये stratum A B C D यानी चार लेयर आपको दिख रही है बेसिकली। तो चार लेयर में आपको यहाँ पर कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ फाइंडिंग्स दिख रही हैं। ओके, तो ये माना जाता है कि जैसे सबसे नीचे की लेयर जो होगी स्ट्रेटिग्राफी, स्ट्रेटा का मतलब होता है, स्ट्रेटिग्राफी में वर्ड आ रहा है स्ट्रेटा, स्ट्रेटा मतलब लेयर, वेरी सिंपल। स्ट्रेटा का मतलब होता है लेयर, लेयर, परतें। तो पहली परत जैसे इसमें कुछ कुछ है ना, कार लाइसेंस प्लेट है, प्लास्टिक कॉम्ब है, एल्यूमिनियम के, एक एग्जाम्पल देने की कोशिश की गई है, यहाँ पे दबी हुई हैं, है ना। इसके बाद फिर स्ट्रेटम बी में दूसरी लेयर में भी कुछ दबा है, फिर तीसरे में भी, चौथे में भी कुछ कुछ दबा हुआ है। जैसे यहाँ पे बर्तन के फ्रेगमेंट्स दबे हुए हैं, ओके, फ्रेगमेंट्स एरो पॉइंट दबे हुए हैं, ठीक है। <clears throat> तो अब इससे ये अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि नीचे जो चीज़ें दबी हुई हैं ये दूसरे टाइम पीरियड को बिलोंग करती हैं और ऊपर जो टाइम ऊपर जो चीज़ें दबी हुई हैं ये एक दूसरे टाइम पीरियड को बिलोंग करती हैं। क्यों? क्योंकि टाइम के साथ में लेयर, अभी मैंने आपको एक एग्जाम्पल दिया था कि भूकंप आए और दब जाओगे तो क्या होगा, किसी एक जगह पर, जैसे मान लो ये एक जगह हो गई, अब इस जगह पे आप रहते हैं, तो क्या होगा, पहले एक धूल की परत या मिट्टी की परत जमेगी एक सर्टेन टाइम पीरियड में, फिर कुछ समय बाद एक दूसरी लेयर इसके ऊपर डिपॉजिट होगी, फिर कुछ सालों में तीसरी लेयर, चौथी लेयर डिपॉजिट होगी, पांचवी लेयर डिपॉजिट होगी, और इस तरीके से कई लेयर्स डिपॉजिट होती चली जाएंगी। अब इन लेयर्स में कोई मच्छर मक्खी दब गया या कोई इंसान दब गया, कुछ भी है, तो वो भी एक अलग अलग टाइम पीरियड को बिलोंग करेगा, उसके ऊपर एक अलग लेयर दबती चली जाएगी या बनती चली जाएगी। तो जब आप क्या करते हो कि सीधे एक यूनिट मान के इनका एक्सकेवेशन कर देते हो और स्ट्रेटिग्राफी को इग्नोर करते हो, तो आप क्या करोगे, जो भी आपको मिला उसको आप एक टाइम फ्रेम में कैलकुलेट कर लोगे कि ये एक टाइम फ्रेम का है, जबकि ऐसा नहीं है। इससे आप क्या करोगे, इरिट्राइवेबली लॉस्ट कर दोगे उस लिगेसी को, यानी इनमें से बहुत सारी ऐसी चीज़ें मिली होंगी, हो सकता है अलग-अलग टाइम पीरियड की रही हों, जो कि जॉन मार्शल के अप्रोच की वजह से नष्ट हो गई। आगे जाके क्या हुआ, आगे जाके इसमें चेंजेस आए। तो एक व्हीलर भाई साहब हैं, <clears throat> मार्टिमर व्हीलर है, तो ये क्या है, ये मार्शल के बाद डायरेक्टर जनरल बने एएसआई के 1944। अब क्या है 1944, ये वो पर्टिकुलर टाइम पीरियड है जब आपको पता है देश आज़ादी की तरफ आगे बढ़ रहा था, इधर उधर अंग्रेज़ लोग इसमें भी लगे हुए थे, या कह दो कि एक, अ, एक्सकेवेशन का काम भी बहुत तेज़ी से चल रहा था। तो जब ये आया भारत में तो ही ट्राइड टू रेक्टिफाइड और ही tried to resolve these problems. तो व्हीलर ने क्या रिकॉग्नाइज किया कि it was necessary to follow the stratigraphy. Mound का मतलब समझ रहे हो ना, टीला, जैसे सिटाडल, जैसे मोहनजोदाड़ो में जो सिटाडल मिला है, तो अब ऑब्वियस ही बात है उन, अ, जो स्ट्रक्चर्स थे वहाँ पर जब धूल जम रही थी तो एक माउंट के फॉर्म में थी, उसको पूरे को एक्सकेवेट करके पूरे साइट को निकालना था। तो मार्टिमर व्हीलर इस स्ट्रेटिग्राफी वाली अप्रोच को बहुत अच्छे से समझता है, ठीक है। <clears throat> उसको पता था कि यार स्ट्रेटिग्राफी अगर हम फॉलो नहीं करेंगे और instead of, uh, you know it is important to follow the stratigraphy of the mound rather than dig mechanically, यानी अगर हम उसको मैकेनिकली सिर्फ हॉरिजॉन्टल लाइंस के अकॉर्डिंग ऐसे खोजते चले जाएँगे और स्ट्रेटिग्राफी को फॉलो नहीं करेंगे, horizontalexcavation ठीक है, इसमें बुराई नहीं है, ठीक है, वर्टिकल एक्सकेवेशन तो और ख़राब है, लेकिन horizontalexcavation में भी अगर आप स्ट्रेटिग्राफी को फॉलो करके एक्सकेवेशन करते हैं तो एक्यूरेसी के साथ आप हर एक फाइंडिंग को उसके टाइम फ्रेम में प्लेस कर सकते हैं और इस तरीके से सही पर्पज एक्सकेवेशन का निकल के आता है। लेकिन यहाँ पर ये चीज़ फुलफिल नहीं हो रही थी, तो उसने सोचा कि स्ट्रेटिग्राफी को हम फॉलो करते हैं और जैसा एक्सकेवेशन होना चाहिए वैसे ही करें। उसका रिलेशन बहुत कुछ क्या आर्मी से है, है ना, ब्रिगेडियर रह चुका था आर्मी में, तो थोड़ा सा वो क्या चाह रहा था कि जो मिलिट्री प्रिसीजन है ना, यानी जो मिलिट्री का परफेक्शन है, है ना, जो प्रिसाइज काम करने का तरीका एकदम एक्यूरेसी वाला, वो लेके आए हम। तो आर्कियोलॉजी की प्रैक्टिस में भी वही वो मिलिट्री परफेक्शन लाने की कोशिश करेगा और काफ़ी हद तक लेके भी आएगा। The frontiers of the Harappan civilization have little और no connection with present day national boundaries. अब 1944 में आ जाइए, बाद में पार्टीशन हो गया, आपको भी पता है, देश का विभाजन हो गया। देश के विभाजन होने के बाद क्या हुआ कि हड़प्पन सिविलाइजेशन का जो प्रेजेंट डे स्ट्रक्चर है वो क्या है, वो हमारा बहुत कुछ चेंज हो गया है। नेशनल बाउंड्रीज में अगर आप देखोगे तो अब हड़प्पा नहीं आता है, हड़प्पा पाकिस्तान चला गया है ना, <clears throat> मोहनजोदाड़ो पाकिस्तान चला गया, यानी उस ज़माने की जो इंपॉर्टेंट साइट्स थी वो सब पाकिस्तान के इलाके में चलेगी। हाउएवर, हालाँकि with the partition of the subcontinent and the creation of the Pakistan, major sites are now in Pakistan territory, Pakistan में चली गई। लेकिन इसके साथ ही एक नया इनिशिएटिव लिया गया। नया इनिशिएटिव क्या कि भाई अब पाकिस्तान ये क्लेम करने लग जाएगा कि हम दुनिया के पुराने सभ्यताओं में से एक है, थे भारत के ही, रातों रात नए बन गए, ठीक है, बाहर से आके वो भी, है ना। लेकिन अब आप कह दो कि नहीं, वो तो धर्म के आधार पर उन्होंने देश बांट लिया, पर आप कह दो कि हम पुरानी सिविलाइजेशन है, या बिना मतलब के क्लेम करने लग जाओ। तो इसको रिलेट करने के लिए अब समझने वाला हर कोई समझेगा, इतिहास जो जानता है वो तो जानेगा ही, लेकिन फिर भी एक तरीके से कंफ्यूजन क्रिएट करने या अपनी जनरेशन को एक गलत इतिहास पढ़ाने के पॉइंट ऑफ व्यू से तो कुछ, कुछ भी बताया जा सकता था। तो इतिहास को इधर मोड़ने के लिए भारत में कवायद तेज होगी, ठीक है, जिसका एक इंपॉर्टेंस आज हम देख रहे हैं कि सिंधु घाटी सभ्यता जो है इसको एक और नाम से जान रहे हैं, है ना, घाघर न-, ए, सरस्वती, अ, से, अ, सभ्यता, ठीक है, तो सिंधु सरस्वती सभ्यता भी इसको कहते हैं, क्योंकि सरस्वती नदी फ्लो होती थी इस एरिया में और सरस्वती नदी अब जो है वो डिसअपियर हो गई है, है ना, तो ऐसा माना जाता है कि ये वही सभ्यता के अंश हैं। चलो, तो भारत में क्या हुआ, इस बात की जो एक, एक, अ, डिज़ायर है, आकांक्षा है, है ना, अ, प्रयास हैं, इनिशिएटिव्स हैं, वो तेज हो गए कि यार इंडिया में भी साइट्स को लोकेट कराया जाए। क्या इंडिया में नहीं थी? डेफिनेटली इंडिया में भी रही होंगी, वहाँ पर अगर मिल गई हैं हड़प्पा मोहनजोदाड़ो में, बाद में मिली भी, है ना। तो एक्सटेंसिव सर्वे शुरू हुआ कहाँ, गुजरात के कच्छ वगैरह में, है ना। और number of Harappan settlements and explorations in Punjab and Haryana have added to the list. तो बाद में क्या हुआ, इन एक्सकेवेशन से हड़प्पन साइट, हड़प्पन जब हम वर्ड इस्तेमाल करते हैं इसका मतलब हम पूरे सिंधु घाटी सभ्यता, यानी इसको आप इंडस वैली सिविलाइजेशन कहो या इसी को सिंधु सरस्वती सभ्यता भी कहो, ओके, इंडस सरस्वती सिविलाइजेशन ऐसा भी कह सकते हो आप। तो इसी को आप हड़प्पन, क्योंकि ये पहला शहर था जो एक्सकेवेट किया गया था, तो हड़प्पन साइट की लिस्ट में जो पाकिस्तानी साइट्स थी वो तो थी ही, भारतीय साइट्स भी आगे जाके ऐड हो गई, क्योंकि ये पूरी एक ही आर्कियोलॉजिकल साइट का हिस्सा हुआ करता था। While Kalibangan, Lothal, Rakhigarhi and most recently Dholavira have been discovered, explored and excavated as part of these efforts. यानी नई साइट्स में जो पंजाब और हरियाणा के आसपास नई साइट्स ऐड की गई उनमें कौन है, कालीबंगा है, लोथल है, राखीगढ़ी है, धोलावीरा है। और ये फ्रेश एक्सप्लोरेशंस कंटिन्यू, यानी ये जो एफर्ट्स हुए वो उस समय तो हुए ही, साथ साथ अभी भी ये एफर्ट्स जारी हैं, अभी भी थोड़ा बहुत काम धाम हल्का फुल्का वहाँ चल रहा है। ओवर द डिकेड्स, आगे आने वाले जो दशक हैं, डिकेड मतलब समझते हो, interval of ten P ten year, हर दस साल का जो टाइम पीरियड होता है उसको हम क्या बोलते हैं, डिकेड। ओके, तो एक टेन ईयर का जो टाइम पीरियड का एक, एक ब्रेक होता है, अंतराल होता है, उसको हम कहते हैं decade. So new issues have assumed importance, नए मुद्दे आ गए। कौन से मुद्दे थे? Where some archaeologist are often keen to obtain a cultural sequence, others try to understand the logic underlying the location of a specific site. Archaeologist जो हैं ये अलग-अलग तरीके से इन साइट्स को देखना शुरू कर रहे हैं। कैसे? इनमें से कुछ आर्कियोलॉजिस्ट, अब जब नई नई साइट्स एक्सकवेट हो रही हैं ना, नई नई साइट्स डिस्कवर हो रही हैं, अनअर्थ हो रही हैं, बाहर आ रही हैं, अनकवर हो रही हैं। सो कुछ कुछ आर्कियोलॉजिस्ट क्या कर रहे हैं, are often keen to obtain a cultural sequence की क्या वही कल्चरल सीक्वेंस यहाँ पे भी चला आ रहा है। तो कुछ लोग इंटरेस्टेड इस बारे में हैं कि ये जो एक्सप्लोरेशंस हो रहे हैं, जो नए नए साइट्स हमारे सामने आ रही हैं अनकवर होके, तो क्या ये वही उसी कल्चरल सीक्वेंस का हिस्सा है जो 5000 साल 7000 साल पहले शुरू होगा, या कह दो मैं कि जो इंडस वैली सिविलाइजेशन का कल्चर है या जो हड़प्पन कल्चर है उसी कल्चर का सीक्वेंस चला आ रहा है, और कुछ इसको दूसरे तरीके से समझने की कोशिश करेंगे या इसमें दूसरा पहलू देखने की कोशिश करेंगे। The logic underline the location of a specific site, कि यहीं पर ये साइट क्यों है, क्या इंपॉर्टेंस रहा होगा। जैसे कुछ नई नई साइट्स आ रही हैं तो वहाँ अब ये समझने की कोशिश कर रहे हैं कि इस साइट को यहाँ पर बसाने का क्या फ़ायदा रहा होगा, इसके पीछे कौन सा लॉजिक रहा होगा। तो now archaeologist are trying to see the things in different different context and aspects, अलग अलग पहलुओं में उसको समझने की कोशिश करेंगे। They also grapple with the wealth of artifacts, trying to figure out the functions they may have served. नए आर्टिफैक्ट्स जो मिल रहे हैं, फिर वही कवायद चल रही है जो कवायद आज से डेढ़ सौ साल पहले चलती थी। क्या कवायद? जो भी चीज़ें नई मिलती थी उन नई चीज़ों का इस्तेमाल, यूज़, ये फिगर आउट करना कि इनका फंक्शन क्या रहा होगा। ओके, <clears throat> जो वेल्थ ऑफ आर्टिफैक्ट्स का मतलब जो भी हमें नए नए आर्टिफैक्ट्स, जो भी नई फाइंडिंग्स की एक वेल्थ मिल रही है, संपत्ति मिल रही है, उनके यूज़, उनके एप्लीकेशंस, उनके उपयोग के बारे में किस तरीके से जो भी रहा होगा ये समझने की कोशिश की जा रही है। चलो, <clears throat> since the 1980s there has also been growing international interest. उन्नीस सौ अस्सी, अभी भी, अभी भी ऐसा नहीं है कि वहाँ पे कुछ हो नहीं रहा है, लेकिन प्रॉब्लम ये है कि अब रख रखाव उतना नहीं हो पा रहा है। आज भी यूनेस्को की जो वर्ल्ड हेरिटेज साइट है उसमें ये सब इंक्लूडेड है, पर पाकिस्तान वाले इलाके की ज़्यादातर साइट्स जो हैं वो उतनी वेल प्रिजर्व नहीं है। उनमें से बहुत कुछ तो अब इलीगल एनक्रोचमेंट का शिकार बन गई हैं। कुछ दिनों में जाओगे तो हड़प्पा में नई सिटी मिल जाएगी तुमको जो अभी दस बीस साल पहले डेवलप हुई होगी। चलो, तो नाइनटीन एटीज़ के आसपास क्या हुआ कि दुनिया के आर्कियोलॉजिस्ट्स इसमें इंटरेस्ट लेने गए, लग गए, और इनफैक्ट आज भी अभी भी लैंग्वेज को लेके बहुत सारे ऐसे यूरोपियन इंटरनेशनल आर्कियोलॉजिस्ट्स हैं, लिंग्विस्टिक्स हैं, स्कॉलर्स हैं जो हड़प्पन आर्कियोलॉजी को डिसाइफर या लैंग्वेज को डिसाइफर करने या हड़प्पन आर्कियोलॉजी को समझने, एक्सप्लोर करने में इंटरेस्टेड हैं। So specialist from the subcontinent and abroad have been jointly working at both Harappa and Mohenjodaro. ठीक है, तो जॉइंटली वर्क करने का पर्पस इनका यही था कि हम लैंग्वेज को डिकोड कर लें, हम इनके उस डेली लाइफ के पैटर्न की हिस्ट्री को अनकवर कर दें, जिससे ये एक सभ्यता जो रहस्य बनी हुई है दुनिया के सामने, बाकी सारी सभ्यताओं के बारे में तो अब कुछ बचा नहीं, सब कुछ जान गए हम, लेकिन इसके बारे में जो अभी भी रहस्य बना हुआ है हम नहीं जान पाए, उसको भी हम लेके आए पब्लिक के सामने। They are using modern scientific techniques including surface exploration to recover traces of clay, stone. Surface exploration, surface में चीज़ों को या उनकी जो, अ, फाइंडिंग्स हैं उन फाइंडिंग्स को on the basis of scientific techniques, on the basis of carbon dating and recent scientific मेथड्स, उनको समझना, उनकी डेटिंग करना, उनकी एज का पता लगाना, उनके मटेरियल की क्वालिटी का पता लगाना, तो ये सब कुछ जो है अब वो करने की कोशिश कर रहे हैं। आधुनिक जो हमारे पास मॉडर्न टाइम पर हमारे पास जो साइंटिफिक टेक्निक्स हैं उनका इस्तेमाल करके ये कोशिश कर रहे हैं समझने की कि भैया पत्थर मिला है, ठीक है, या मेटल है, प्लांट है, या एनिमल रिमेन है, या क्ले है, कोई भी चीज़ जो भी मिल रही है तो वो किस तरीके से वहाँ पर आई, उसको बहुत माइन्यूटली, उसका बहुत गहन निरीक्षण करना, समझना, ऑलराइट, हर हर अवेलेबल एविडेंस का। So these explorations promise to yield interesting result in the future. हो सकता है आने वाले समय में हमें और कुछ नए, अब अच्छा मैंने इसको और ज़्यादा सटीक अभी क्यों नहीं किया, इसलिए हंड्रेड परसेंट, क्योंकि ये चीज़ें क्या है चल रही हैं, ऑनगोइंग है, और जैसे जैसे ये सब कुछ आगे आपको एक रिजल्ट के साथ आएगा तो वो और अच्छे से एक्सप्लेन करने में एक तरीके से फ़ायदेमंद भी होगा, मज़ा भी आएगा और एक एक रिजल्ट ओरिएंटेड होगा, पुख्ता नॉलेज होगा। अभी क्या है ये सब चल रहा है, तो जब आगे जाके क्लियर हो जाएगा कि अच्छा कोई एक मेटल ऑब्जेक्ट, स्टोन ऑब्जेक्ट या क्ले ऑब्जेक्ट इस तरीके से मिला, इतने पर्टिकुलर टाइम पीरियड का है, उसका ये यूज़ होता रहा होगा या इससे रिलेटेड ट्रेसेस और कहीं भी मिले, तो वो चीज़ें हमें आगे जाके क्लियर होंगी और इंटरेस्टिंग रिजल्ट्स जो है हमें भविष्य में पता चलेंगे। तो this is all about discovering the Harappan civilization. Hopefully आपको समझ में आ गया होगा। कोई ऐसी पर्टिकुलर चीज़ जो आपको लगे कि इसमें कन्फ्यूजन है, आप मुझे बताइए। मेरे ख्याल से सब कुछ मैंने इसमें लगभग लगभग जो आपके इंपॉर्टेंस का है क्लियर कर दिया। अब हो सकता है आपको लगे ना कि होता है ना कई बार कि ये एक वर्ड है, इसका थोड़ा और डिटेल बताइए। हर एक चीज़ का डिटेल करने में फिर बहुत लंबा लेक्चर भी होता है। तो हमने कोशिश करी है कि हर एक इंपॉर्टेंट चीज़ को कवर कर दें, फिर भी लगता है आपको कि ये कुछ इसमें बताइए तो उसके बारे में हम सेपरेटली चर्चा कर लेंगे, ठीक है। तो बने रहिए इस चैनल के साथ में, अगले वीडियो के साथ जल्दी से मिलते हैं। Thank you.